दे स्कूल फेट आज स्कूल मेले का दिन है पैपा को मेले में आना अच्छा लगता है ये हैं पैपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शेप, जानी डॉग, रिबेका रैबिट और पैड्रो पोनी हेलो दोस्तो मुझे स्कूल फेट अच्छा लगता है मुझे भी, तुम्हें क्या अच्छा लगता है फेश पेंटिंग करना गुबारे पसंद है मुझे सबसे ज़्यादा उच्छने वाला कासल पसंद है मुझे सब कुछ अच्छा लगता है बहुत अच्छी पसंद है पैपा फिर मिलेंगे पैपा फिर मेलेंगे. जब से अच्छा क्या लगता है? इनोसुर. ओ डियर. मेले में कोई डाइनोसॉस नहीं है, ज़ॉज. शायद हम इक डाइनो सुर गुबारा ले सकते हैं. आपको यकीन है उनके पास डासूसॉग गुबारे हैं, ढटी पिग? हाँ हाँ जरूर होंगे मुमी पिग क्या पहले मैं और जो अपना मूँ पेंट कर ले हाँ क्यों नहीं मिस रैबिट ने पैपा के दोस्तों को टाइगर जैसा पेंट किया है तो यह लो सूजी अब तुम्हें टाइगर जैसी लगती हो थेंक यू मिस रैबिट मुझे तुम्हारा चहरा अच्छा लगा सूजी किया तुम पुसी बने हो यह हूं पेपा तुम अपना चहरा पेंट कराना चाहती हो नो बिल्कुल मुझे बनना है एक ऐलिफंट ओ यह एलीफिंट नहीं जानती मैं टाइगर बना सकती हूँ ठीक है टाइगर बना दीजिये लोग ग्या पेपा अब थुम्हें टाइगर हो चौर्ज क्या क्या बनना चाहते हो चाइगर गृः एक डाइगर उसके बजए एक टाइगर कैसा रहेगा मैं अच्छा टाइगर बनाती हूं मैं टाइगर हूँ! मैं भी weep oneself टाइगर ़ूफ-वूफ नहीं बोलते तुमें कैसे पता? क्योंकि टाइगर बडे बिल्लिया होते है और मैं यक बिल्ली हूँ कैन्डी, क्या तुम हमें सिखा सकते हो Čउइगर कैसे बनते है तुके टाइगर खुद को चाट कर साफ करते हैं, पर जब टाइगर खुश होते हैं, तब वो पर करते हैं, पर, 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 हैलो बच्चों, ओ ये क्या है, तुम सब टाइगर्स हो, और मैं उन्हें सिखा रहे हूँ ठीक से टाइगर कैसे बनते हैं, तुम चोटी टाइगर्स और क्या करना चाहते हो डाइनसार बिलकुल ठी हमें जॉज के लिए एक डाइनसार गुबारा ढूना है तुम सब को गुबारे दिलाते हैं अलो मैडम गजेल हमें कुछ गुबारे चाहिए जरूर मेरे पास अलग तरह के बहुत से गुबारे हैं क्या मैं एलेफिंट का गुबारा ले सकती हूँ यह तुम्हारे लिए पैपा मुझे कांगारू चाहिए एक लायन वाला मुझे मंकी चाहिए एक पैरिट वाला हो हां मे मेरे पास यह सब है है और सबसे जरूरी है हम एक डाइन histor का गुबारा चाहिए जॉर्ज के लिए ओट्रया मेरे पास डाइनसौर का कोई गुबारा नहीं है ओफ्धन कि मत-करो जॉर्ज मेरे पास एक आइडिया है क्या हम यह दो लंबे गुबारे ले सकते हैं सब लोग उ नहीं यह बिल्कुल ठीक डाइनसार डाइनसार बनाया अब उचलने वाले कैसल में उचलना पसंद है सबको उचलने वाले कैसल पर उचलना पसंद है तब यह ठीक नहीं मुमी और डाडी पिग ने अभी-अभी पेपा और जॉज के लिए नाश्ता बनाया है नाश्ता तयार है पेपा के चहरे पर लाल दाने निकलाए है मामी मुझे ठीक नहीं लग रहा मेरी प्यारी पेपा तुम बिमार लग रही हो चिंता मत करो मैं डॉक्टर ब्राउन बेर को बुलाता हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर बोल रहा हूँ पेपा की तब्य ठीक नहीं है, उसके चेहरे पर लाल दाने निकल आए है पेपा को आराम करने दो, मैं थोड़ी देर में वहां पर पहुचता हूँ पेपा को चेक करने जॉक्टर ब्राउन बेर आए है हेलो बेटा पेपा, कैसी तब्यत है तुम्हारी? मुझे ठीक नहीं लग रहा अपनी जबान जरा बाहर निकालो डरने की कोई ज़रूरत नहीं, पेपा को तो सर्फ रैशेज आए है मुझे दवाई की ज़रूरत है रैशेज जल्दी ठीक हो जाएंगे, पर अगर तुम चाहती हो, तो मैं तुम्हें थोड़ी दवाई दे देता हूँ हाँ, दीजिये ना इसका स्वाद शाय अंधे तुम्हें पसंद आए चलो अब मुझ खोलो याख, गंधी और कडवी बड़ी ही बहादुन लड़की हो तुम, तुमने दवाई बहुत अच्छे से ली पेपा को आराम करना चाहिए, उसकी तबियत के बारे में मैं बाद में फोन करके पूछूंगा पेपा को लोग मिलने आ सकते हैं हाँ, हाँ, ज़रूर आ सकते हैं, ये रैशस फेलेंगी नहीं गुडबाई बाई बाई डॉक्टर ब्राउन बेर मामी क्या मैं उठ सकती हूँ डॉक्टर ब्राउन बेर ने कहा है कि तुम्हें कुछ देर आराम करना है पेपा पर ये कितना बोरिंग है डॉक्टर ने ये भी कहा है कि तुम्हें मिलने लोगा सकते है क्या सूसीजीशीब मुझसे मिलने आ सकती है सूसीब पेपा की बेस्ट इट हे मैं उसकी ममी को फोन करती हूँ घलो मिसस पेग पेपा सूसी से बात करना चाहती है हलो सूसी हेलो पैपा, मेरी तबिया ठीक नहीं है, मेरे जहरे पर राश है डॉक्टर आये थे क्या हाँ, डॉक्टर ब्राउन बेर आये थे उन्होंने कहा मेरी तबिया ठीक नहीं है, पर मैं बहुत बहादुर हूँ तो तुम सचमुझ बीमार हो हाँ हाँ मैं जूट नहीं बोल रही मुझे बिस्दर में ही रहना है डॉक्टर ब्राउन बेर ने मुझे एक बहुत ही गंदी और कड़वी दवाई दी थी मैं तुम्हें देखने आ रही हूँ मैं नर्स वाले कपड़े पहन कर आती हूँ सूजी शीप पेपा से मिलने आई है सूजी अपने नर्स वाले कपड़े पहने है टानी डॉग और रबैका राबिट भी साथना है हेलो पेपा हेलो तुम कैसी हो पेपा मेरी तब यह ठीक नहीं है सूजी मुझे बिस्तर पर लेटे रहना है तुम्हें ठीक करने के लिए हम क्या कर सकते हैं तुम मेरे लिए संत्रे का जूस ला सकती हो ठीक है लगता है कि पेपा को बड़ा मजा आ रहा है तैंक यू सूजी अभी कुछ ठीक लग रहा है थोड़ा सा टानी मेरी ममी से पूछो क्या मैं आइस क्रीम खा सकती हूं और रिबेका क्या तुम बगीचे से मेरे लिए फूल ला सकती हो पेपा ठीक हुई यह नहीं यह देखने के लिए डॉक्टर ब्राउन बेर आए है अरे वाह नर्स तो पहले से ही पहुच गई तो बताओ मरीज कैसा है मैं असली नर्स नहीं हूं मैं तो बस ऐसी ही अच्छा जी तो क्या मैं उसे देख सकता हूं हाँ प्लीज हरे वाह रैशिस गाय अब हो गय है तुम तो बिलकुल ठीक हो गई क्या मैं थोड़ी भी बिमार नहीं हूं अब कैसा लग रहा है मुझे लगता है और थोड़ी देर लेटे रहना चाहिए मुझे इस बॉल के साथ बगीचे में जाकर खेलना है कौन आएगा मेरे साथ मैं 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 भी अरे ये क्या तुम तो बिलकुल ठीक हो गई प्लेग्राउंड पेपा और जॉज अपने दोस्तों के साथ प्लेग्राउंड में हैं कैंडी कैट और पेड्रो पोनी क्लामिंग फ्रेम पर हैं रुबेका राबिट सुजी शीप और डानी डॉग स्लाइड पर खेल रहे हैं पेपा जूले पर जूल रही है मामी मामी जूला चुलाओ ना तुम तैयार हो हां मुझे बहुत उंचा जाना है और उपर मामी जूले पर जूलना है अब तुमारी बारी जूले बारी कसकर पकड़ो मैं जूलाओंगी जूले जूलाना पेपा जी मामी कसके पकड़ना जूले जूले ओहो, पेपा ने जॉर्च को बहुत जोर से जुला जुलाया, जॉर्च को ये बिल्कुल पसंद नहीं पेपा, तुम्हें पता है जॉर्च को उचाए से डर लगता है सॉरी जॉर्च चलो वहाँ खेलते हैं हलो सोजी, हलो डानी हलो पेपा वी तुम सब गलत कर रहे हो, जूलने का सही तरीका ये है पीछे रहो, एक, दो, चलो मेरी तरव देखो, मैं पंची की तरह उठ रही हूँ मैं फस कई हूँ पेपा टायर में फस गई है ये हसने वाली बात नहीं है हमें धोड़ी हसी तो आ रही है तुम्हें बाहर निकालना होगा पेपा के दोस्त उसे बाहर निकालने में मदद कर रहे है मा हुरेइ तैंक यू दोस्तो जोर्ज क्या तुम्हें क्लाइमिंग फ्रेम पर खेलना है क्लाइमिंग फ्रेम बहुत उंची है जोर्ज को उचाई से डर लगता है सॉरी जोर्ज अच्छा चलो स्लाइड पर खेलते हैं स्लाइड यिपी पेपा को स्लाइड करना बहुत पसंद है सब को स्लाइड करना पसंद है मामी डारी मुझे देखिये एक दो चलो ये जोर्ज को भी स्लाइड पर खेलना है तुम डरोगे तो नहीं न जोर्ज ये थोड़ा उंचा है ठीक है मैं तुम्हें उपर चड़ा देता हूं ओफो ये भी जोर्ज के लिए बहुत उंचा है चरो मत जोर्ज मैं साथ में स्लाइड करता हूं डाड़ी आप इस स्लाइड के लिए बहुत बड़े हैं कुछ भी मत कहो पेपा मैं इतना भी बड़ा नहीं हूं चलो पीछे हटो एक दो तिर डाड़ी पिक फस गए इसमें हसने की क्या बाद है डाड़ी आपको देखकर बहुत हसी आ रही है हां शायर थोड़ी हसी आ सकती है हां में आपको नीचे धकेलना होगा जोड़ी को डाड़ी के पेट पर उचलकर अच्छा लग रहा है जोड़ी को अब उचाए से बिल्गुल डार नहीं लग रहा है के बर्दे पार्थी ही ऑच पेपा का बुर्थ डे है और सुभा हो चुकी है अज मेरा ब्रद जॉटव मेरा और डाइडी जादू दिखाने वाले हैं. जल्डी चलो जोज ममी और डाइडी को उठाते हैं. ममी पिग और डाइडी पिग अभी भी सो रहे हैं. उठिये मेरा बडे उठिये. कितने बज़े हैं बहुत देर हो गई है सुभा के पाच बज़े है हां पूरा दिन खतम हो रहा है चलो तुम्हारे बर्दे की तैयारी करते हैं यिपी मॉमी पिग डाडी पिग और जॉर्च पेपा को उसका बर्थडे गिफ्ट देते हैं हापी बर्थडे पेपा क्या है इसमें गुडिया का ड्रेस मैं से टेडी को पेनाती हूं आप सबको थांक यू खुश रहो पेपा मुझे नहीं पता था ये टेडी एक लड़की टेडी है ओ डाडी आपको नहीं पता टेडी लड़की है मुझे अपना नया ड्रेस पसंद है थांक यू कोई बात नही टैडी, बसे से खराब मत करना. तुम्हें पता है आज क्या क्या होने वाला है? हाँ, मेरी बद्ध पार्टी में मेरे दोस्त आ रहे हैं और डाडी जादू दिखाने वाले हैं. हो, हो, किसी को पता नहीं चलेगा कि वो जादूगर तुम्हारे डाडी है. तुम सब को बताओगे के मैं अद्भुत जादूगर हूँ बुद्भाजाओ हाँ, अद्भुत जादूगर डाटी तो पूरे हफते से अपने जादू के खेल की प्राक्टिस कर रहे है मेरी दोस्ता आगए यपी पैपा के दोस्ता आगए कांडी काट, सुजी शीप, डाडी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पूनी हलो दोस्ता आगए पैपा चलो बच्चो पाटी शुरू हो रही है ये टाडी पिग जादू का शो करने वाले है पैपा, याद है ना तुम्हें क्या कहना है मैं तुम्हारे सामने पेश करती हूँ, एक बहुती अद्भुत जादूगर जी डाडी दोस्तों पेश करती हूँ, जादूगर डाडी ये रही मेरी पहली ट्रिक, अबराकाडाबरा वाव, ये तो टेरी है मेरे अगले जादू के लिए मुझे तुम मेंसे किसी की मदद चाहिए मुझे एक ही चाहिए प्यारी बच्चे, तुमने पहले हाथ उठाया चलो अब दर्शकों को अपना नाम बताओ सूजी शीप देखो सूजी, ये रहे तीन बॉल एक लाल, एक नीला और एक पीला ठीक है जब मैं पीछे मुड़ जाओंगा तब तुम्हे मुझे बिना बताओ एक चुनना होगा ठीक है क्या तुमने एक चुन ली? हाँ आबरा का डाबरा तुमने चुनी पीली नहीं आबरा का डाबरा नीली? नहीं पाबरा का डाबरा लाल? हाँ तुमने जवाब हुरेइ भुट्टु जादु कर डाड़ी आपने तीनो रंग बता दिये पेपपा इसी को बताना नहीं हाँ क्या एक और जादु देखना चाहो? हाँ, प्लीज अब अपनी आखे बंद करो देखना नहीं है अब जादु शब्द बोलो अबरा का डाबरा अबरा का डाबरा अब अपनी आखे खोल दो हुरे मेरा बर्दे केक मौमबतियां बुझाओ पेपा हुरे पेपा सबी को ठैंक यू यह मेरा सबसे अच्या बद्दे था पेपा और जॉर्ज प्ले ग्रूप में जा रहे हैं यह जॉर्ज का पहला दिन है जॉर्ज क्या तुम्हें प्ले ग्रूप में जाना अच्छा लग रहा है राड़ी मुझे लगता है जॉर्ज अभी प्ले ग्रूप के लिए बहुत छोटा है वो ठीक रहेगा पेपा और फिर तुम और मिस्टर डाइनसौर वहां उसके साथ रहोगे लेकिन मैं बड़े बच्चों के साथ किरना चाहती हूं ना कि जॉर्ज और उसके डाइनसौर से ओ जिया पेपा जॉर्ज के साथ प्ले ग्रूप में जाना नहीं चाहती हूं पहुंच गए टैडी आपको यकीन है जॉर्ज बड़ा हो गया है वो ठीक रहेगा ठीक है यह आ सकता है भाई बाई बाई मैडम गजैल पर गोड के बच्चों की देख भाल करती है हेलो यह है मेरा छोटा भाई जॉर्ज हलो जॉर्ज काश मेरा भी एक जोर्ज ऐसा एक छोटा भाई होता सेच में हेलो मैं हू डानी डॉग क्या यह डाइनोसार है यह सिर्फ एक खिलोना डाइनोसार है डाइनोसार शान दार डाइनोसार सच में टरावना है यह शांदार है जोर्ज मेरा भाई है और वो कमार का है पैपा को उपने छोटे भाई जोर्ज पर गर्व है चलो हम जोर्ज को बताते हैं कि तस्वीरे कैसे बनती है जोर्ज की पेंटिंग इतनी अच्छी नहीं है शायद तुम उनके मदद कर सकती हो हाह मुझे बहुत अच्छी आती है मैं इसे दिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करना है जोर्ज आज मैं तुम्हें सिखाऊंगी फूल कैसे पेंट करते हैं पहले तुम एक बड़ा सोगन पैंट करो नहीं जॉर्ज ये रंग सही नहीं है अब तुम फूल की पत्तियों को पेंट करो जॉर्ज ये सही शेप नहीं है अब तुम इसकी डंडी और पत्तियां पेंट करो परफेक्ट जॉर्ज तुमने बिल्कुल गलत बनाया है देखें तो तुमने क्या बनाया है मैंने फूल पेंट किया है ये बहुत अच्छा है पेपा और जॉर्ज ने पेंट किया है एक डाइनसौर ये राइनसौर चांदार जॉर्ज और पेपा की तस्वीरों को दिवार पर लगाना चाहिए पेपा तुम्हें अपने चोटे भाई पर गर्ब होना चाहिए घर जाने का समय हो गया और बच्चों के ममी बाबा उन्हें लेने आ गए है क्या जॉर्ज फिर से आ सकता है और एक अच्छी तस्वीर भी बना सकता है अगली बार तुम क्या पेंट करोगे जॉर्ज एक और डाइनसौर की थस्वीर शायद तुम हमें सिखा सकते हो कि डाइनसौर कैसे पेंट करते हैं शांदार हाँ शांदार शांदार बेस्ट फ्रेंड पैपा अपनी सबसे अच्छी सहेली सूजी शीप का इंतजार कर रही है हेलो सूजी सूजी शीप पैपा के साथ खेलने के लिए आई है पैपा को सूजी पसंद है सूजी को पैपा पसंद है वो पक्की सहेलिया है पैपा क्यों ने तुम और सूजी बेड्रूमें जाकर खेलो ठीक है मॉमी जोज भी खेलना चाहता है पैपा और सूजी को पैपा के बेड्रूम में खेलना अच्छा रखता है और जोज को भी नहीं जोज ये खेल सिर्फ बड़ी लड़कियों के लिए है जाओ और अपने खेलोनों से खेलो पैपा और सूजी एक दूसरे के साथ खेलना चाहते हैं मैं एक बहुत चोटी सी परियों के राज कुमारी हूँ मैं अपनी जादू की छड़ी घुमाने वाली हूँ और तुमें एक मिंदग बना दूँगी जोज को अपने आप खेलना अच्छा नहीं लगता जोज भी खेलना चाहता है नहीं जोज मैं सूजी के साथ खेल रही हूँ तुम कहीं और जाकर खेलो जोज पैपा के साथ खेलना चाहता है वो अकेला महसूस कर रहा है जोज मुझे मदद चाहिए मैं चॉकले चिप कुकीज बना रही हूँ जरा बोल में से चक कर बताओ जोज को कुकीज बनाने में ममी की मदद करना अच्छा लगता है लेकिन उसे पैपा के साथ खेलना ज्यादा अच्छा लगता है मैं एक नर्स बनना चाहती हूँ मैं डॉक्टर बनना चाहती हूँ लेकिन हमारा मरीज कॉन बनेगा जोज पैपा और सुजी को डॉक्टर डॉक्टर खेलना अच्छा लगता है और जोज को भी पैपा जोज की धड़कन सुनती है जोज अब एक लंबी सांस अंदर लो और फिर खासो मुझे लगता है तुम्हारा दिल थोड़ा धीला है मैं उस पर एक प्लास्टर लगाती हूँ मुझ खुलो प्लीज सुजी जोर्ज का टेंपरेचर चेक करती है ओ डियर तुम्हें बहुत जादा बुखार है मेरे ख्याल से तुम्हें तीन साल तक आराम करना होगा डैडी बिग जोर्ज को देखने आये ओ नहीं क्या हुआ है जोर्ज को चिंता मत कीजिए ये सिर्फ खेल है जोर्ज हमारा मरीज बना है ओ समझा क्या हम मरीज से मिल सकते हैं सिर्फ थोड़ी देर के लिए वरना वो ठक सकता है कुकीज हाँ ये जोर्ज के लिए है यह उसकी दवाई है ताके ठीक हो जाए माफ करना डॉक्टर मेरी मदद कर सकती हो मेरा पेट दुख रहा है इसमें गुद्गुदी होती है मैं इसके गुड़गुड सुन सकती हूँ मुझे लगता आपको भूक लगी है मुझे लगता है अच्छा होने के लिए मुझे बहुत सी कोकिस खानी चाहीं और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी और मुझे भी तट्रूट फैरी पेपा और जॉज अपना फेवरिट खाना खा रहे हैं नूडिल्स कितना शोर मचा रहे हो खतब हुआ अब हमें थोड़ी शान्ती मिलेगी यह क्या है यह दाथ है यह कहां से आया पेपा तुमें जाकर आएने में देखना चाहिए यह तो मेरा दाथ है यह कैसे गिर गया फिक्र मत करो पेपा यह दूद का दाथ है वो तो गिरते ही हैं नया दाथ आजाएगा ना ममी हाँ जरूर आएगा पेपा इसका यह मतलब है कि आज टूद फैरी तुमसे मिलने आएगी टूद फैरी? हाँ टूद फैरी अगर तुम अपना दाथ तक यह के नीचे रखोगी तो टूद फैरी आएगी टूथ फेरी तुम्हारा दांट ले कर जाएगी और उसकी जगह वो एक जमचमाता सिक्का रखेगी जब मैं बड़ी होंगी मैं टूथ फेरी बनूँगी और जब तुम बड़े हो जाओगी तो तुम क्या बनोगे जॉर्ज एक डाइनसौर जल्डी करो जॉर्ज सोने का वक्त है नहीं तो हम टूथ फेरी को नहीं देख पाएंगे सोने से पहले पेपा और जॉर्ज अपने दांट ब्रश करते हैं पेपा तुम क्या कर रही हो मैं अपना दांट प्रश कर रही हूँ ताकि टूथ फेरी के लिए उच्छ और साफ हो पेपा जल्ड से जल्ड सोना चाहती है पेपा अपना टूटा हुआ दांट तक्ये के नीचे रखती है टूथ फेरी के लिए गुद नाइट पेपा और जॉर्ज गुद नाइट मामी गुद नाइट डाड़ी गुद नाइट प्यारे बच्छों जोर्ज मैं तो सूँगी नहीं चलो हम दोनों पूरी राद जाकते हैं और टूथ फेरी से मिलते हैं यह टूथ फेरी कब आएगी टूथ फेरी को आने में काफी देरी हो रही है कहां है वो टूथ फेरी वो आवाज कैसी थी क्या वो टूथ फेरी थे जोर्ज क्या तुमने कुछ सुना ओ जोर्ज ओ यह वाज तो जोर्ज के खराटों की है वो इतना ठका हुआ था कि सो गया जोर्ज रात को बहुत दिर तक जग नहीं सकता पर मैं जग सकती हूँ मैं जाकते रहूंगी और टूथ फेरी को देखूंगी मैं नहीं सोने वाली हूँ आखिरकार टूद फेरी आ ही गई लेकिन पेपा सुई हुई है हला पेपा, क्या तुम्हारे दाथ के बदले में तुम्हें ये सिका चाहिए कितना अच्छा और साफ दाथ है ठेंक यू पेपा, गुद नैट पेपा, जोज, अच्छाओ, सुबा हो गई हो, क्या, मैं सुई नहीं थी क्या टूद फेरी आई थी नहीं आई चलो तक ये के नीचे देखते हैं देखो पेपा, टूद फेरी आई थी और उसने तुम्हारे लिए गोल्ड कोईन रखा तुम सो गई थी है ना हाँ, शायद मैं थोड़ी देर के लिए सो गई थी लेकिन अगली बार में जगी रहोंगी और टूद फेरी से जरूर मेलोंगी बैले क्लास पेपा अपनी पहली बैले की क्लास में जा रही है ये है माडम गजेल, बैले की टीचर ओहो, तो तुम हो चोटी पेपा मैं हूँ माडम गजेल हेलो माडम ओहो, कितनी प्यारी हो तुम तुम्हारा इस बैले क्लास में तहे दिल से सुवागट है मैं तुमें बाद में लेने आऊँगी बाई-बाई मजे से सीखो ये रहे पेपा के दोस्त कैंडी कैट, सुजी शीप, डानी डॉग, रबेका राबिट और पेड्रो पोनी बच्चो, आज एक नई स्टूडिन्ट आई है पेपा पिग जाओ पेपा, अपने दोस्तों से मिलो हेलो दोस्तो, हेलो पेपा हम शुरू करेंगे डेमी प्लिये से डेमी प्लिये अब एक चूटा जंप पटी जित है नजाकत और सुन्दर्ता से पटी जित है नजाकत और सुन्दर्ता पटी जित है नजाकत और सुन्दर्ता पहले की क्लास बहुत मज़ेदार है अपने हाथ उपर उठाओ ऐसा सोचो कि तुम्हें खूबसूरत हांस हो और तुम्हें क्या लगता है हंस कैसी आवास करेगा नाचना बहुत पसंद है सबको नाचना बहुत पसंद है मामी मामी हम सबने हंसो की तरह डांस किया पेपा ने बहुत अच्छा किया मैंने बहुत नजाकत से और सुनदरता से डांस किया शाबाश मैं आपको दिखाऊं मैंने कैसे डांस किया पहले घर चलते हैं फिर तुम डाडी पिक को और जॉज को और मुझे दिखाना बाइ बाइ पेपा और ममी पे घर आ गए हैं टाडी जोज मैं आपको दिखाऊंगी बैले कैसे करते हैं क्या वो मुश्किल है मेरे लिए तो बहुत आसान था पर आपके लिए जोज और ममी के लिए तो बहुत मुश्किल होगा पहले हमें चाहिए म्यूजिक गुट अब जोज टाडी और ममी आप ऐसा कीजे जैसा मैं करती हूँ माडम गर्जेल ने मज़ेदार शब्द बोले पर असल में सिर्फ गुटनों को मोड़ना होता है और जॉप करना है पटी शित है डाडी आपको वो शब पता है क्योंकि ममी पिक और मैं बैले करते थे साफधानी से डाडी पिक हाँ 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 हमें सबसे ज्यादा पसंद था पैटड़र मुझे शायर ठीक से याद नहीं रहा पुद्धु डाडी पेग शायद हमें पेपा को ही बैले करते देखना चाहिए हाँ मैं उसमें सबसे अची हूँ मैं खुबसूरत हंस हूँ दादा पिक की बोट दादा पिक पेपा और जॉज दिन भर नदी पर घूमने जा रहे हैं तुम्हारा स्वागत है प्यारे बच्चों पेपा जॉज चलो लाइफ जाकेट्स पहन लो दादा पिक की बोट पर पेपा और जॉज को लाइफ जाकेट्स पहनने ही पड़ते हैं पता है बच्चों इस बोट का क्याप्टन मैं हूँ आय आय काप्टन जब क्याप्टन दादा तुम सब को कुछ करने के लिए कहते हैं तो तुम्हें वो करना चाहिए बेवकूफी छोड़कर क्याप्टन दादा कोई बेवकूफी वाली बात नहीं करते बेलकुल नहीं क्याप्टन दादा जोर्ज जंडा लेरा आओ पेपा बेल बजाओ आयाय काप्टेन डादी पेग वील सम्हा लो आयाय काप्टेन चलो चलते हैं तेज चलो जायद आपको थोड़ा दीने चलाना चाहिए तुमने सही कहा दादी पिग मुझे अपना सारा पेट्रोल खातम नहीं करना है दादा पिग तेज चलिये ना अच्छा लग रहा था जाएंगे बेटा जाएंगे हम बाद में तेज जाएंगे देखिए एक और बोट यह दादा डॉग वो डानी को दिन भर नदी पर घुमाने लेकर आएंगे कैसे हो डानी और दादा डॉग कैसे हो डादा पिग हलो डानी हलो पेपा दादा डॉग दादा पिग के बेस्ट फ्रेंड है मुझे यकीन नहीं हो रहा है कि तुम्हारी बोट अभी भी तेर रही है दादा डॉग वो तो तुम्हारी जितनी ही पुरानी है यह पुरानी बोट तुम्हारी जंग लगी बालते से ज्यादा तेज चलती है दादा पिग अच्छा तो चलो समुद्री डॉग रेस लगा कर देखते हैं हरने के लिए तयार हो जाओ पाने पिग आप दोनों छोटे बच्चों की तरह बरताव कर रहे हैं दादा डॉग ने मुझे पानी पिग कहा आपको सौरी बोलना चाहिए अगर उसे पहले सौरी बोला तो बोलुञा अपने दोस दादा पिग को सौरी बोलिए वो आपके बेस फ्रेंड है ना दहें वह पानी पिग है और मेरी बोट उसकी से ज्यादा तेज है अच्छा तो ठीक है समुद्री डॉग अगले ब्रिज तक रेस लगाते हैं तो चलो तीन तक गिनते हैं एक दो तुमने बहुत जल्दी शुरू किया मुझे पकड़ के दिखाओ पाने बेक समुद्री डॉग बस इतना ही तेज भगा सकते हो तुम मुझे नहीं पड़ सकते हैं जीत कया ओ ये क्या दादा पेकी बोर्ट का पेट्रोल खत्म हो गया बहुत होशियारी की कैप्टन दादा शाद मैंने कुछ जाधा ही तेज चला दी हम वापस घर के से जाएंगे वो देखिये दादा दादा डॉग हमें खीच कर वापस ले जाएंगे नहीं मुझे उस समुद्री डॉग सपनी बोर्ट को नहीं खचवाना मैं उस पाने पिक को खीचने के लिए पूछा भी नहीं क्या आप दुनों कभी बड़े होंगे दादा पिक अब दादा डॉग को सौरी बोलिये मुझ माफ करना कि मैंने तुम्हें समुध्री डॉग कहा । दादा डादा पिक को सौरी बोल या ना मुझे माफ कर दो मैंने तुमहें पानी पी कहा बहात अच्छे दादा डॉग क्या आप हमेंए खीच कर घर तक ली जाएंगे और ये करने में मुझे बहत ही खुषी होगी कड़ो, Captain. All right, Skipper. Dada Dog Dada Pig के best friend है. Dada Dog Dada Pig की बोट को खीच कर घर ले जा रहा ही है. सबसे मज़ेदार बात तो यह है कि मैं रेस चीट गया. Dada Pig? शहरारती Dada Pig. Skipper, बेल बजाओ. Aye aye, Captain. स्कूल का नाटक. Peppa की क्लास एक नाटक करने वाली है. Little Red Riding Hood. Hooray! सभी बच्चों ने एक नाटक में भाग लिया है. उन्हें घर में प्राक्टिस करनी होगी. Peppa होगी Little Red Riding Hood. Mammy Pig ने Peppa को तयार किया है. और Daddy Pig पेपा की प्राक्टिस में मदद कर रहे है. उसके बाद मैं अपनी दादी से मिलने जा रही हूँ. मैं दादी से मिलने जा रही हूँ. शाबश, Peppa. Danny Dog बनेगा बड़ा बुरा भेडिया. Dada Dog और ममी Dog प्राक्टिस में उसकी मदद कर रहे हैं. मैं हूँ बड़ा बुरा भेडिया. और मैं तुम सब को खा जाओंगा. देखा? हाँ, सच मुझ बहुत डरावना था. Pedro Pony शिकारी बनने वाला है. वो पेपा को उस भेडिये से बचाएगा. मैं एक शिकारी हूँ और… Pedro थोड़ा शरमीला है. नहीं. तुम कहना मैं तुम्हे भगा देने वाला हूँ बड़े बुरे भेडिये. मैं तुम्हे भगा दूंगा बुरे भेडिये. शाबाज, Pedro. Rebecca Rabbit दादी बनने वाली है. मैं क्या बोलू, मम्मी? देखते हैं. नातक के शुरुवात में बड़ा बुरा भेडिया तुम्हे अलमारी में बन कर देगा. नातक के अंत में तुम्हे शिकारी बचा लेगा. और तुम कहोगी थैंक यू. कहो थैंक यू. थैंक यू. बहुत अच्छे, Rebecca. स्कूल में नातक देखने सभी आये हैं. आप सभी का स्वागत है. हम पेश कर रहे हैं. दे लिटल वैज ड्राइडिंग होड. तो पहले मिलते हैं हमारे कलाकारों से. कलाकारों की फोटो लीना मना है. ऐसा मत कीजिये. और अब शिरू करते हैं हमारा नाटा. दाधी घर पर हैं. पर ये महमान कौन है? मैं हू बड़ा बुरा भेडिया. क्या बात है, दैनी? ओहो, आगे क्या बोलना है? दैनी भूल गया. दाधी, आप अलमारी में चले जाओ. अलमारी में जाओ. बड़ा बुरा भेडिया दाधी बनने की नकल कर रहा है. मैं हू लिटल रेड राइडिंग होड. मैं दाधी से मिलने जा रही हूँ. शावाश, पेपा. डाधी, आपको फोटो नहीं कीचने चाहिए. ओहो, सारी पेपा, जारी रखो. मैं अपने दाधी से मिलने जा रही हूँ. तुम मेरी दाधी की तर नहीं दिख रही हो. तुम्हारी आखे कितनी बड़ी है. तुम्हारे दाध कितने बड़े है. तुम मेरी दाधी नहीं हो. तुम एक बड़े बुरे भेडिये हो. बचाओ कोई बचाओ बचाओ पर देखो, यहां कौन आया है यह है शिकारी पेद्रो बचाओ कोई बचाओ बिल्कुल सही वक्त पर शिकारी पेद्रो पेद्रो थोड़ा शर्मीला है पेद्रो, क्या तुम चाहते हो कि मैं तुमारे साथ चलू हाँ प्लीज तुम बहुत ही शराती बेरिये हो मैंने आपको बचा लिया दादी हुरेए थैंक यू शाबाज शाबाज बहुत अच्छे पेड्रो तुमने बहुत अच्छा किया तुम बिलकुल मेरे जितने अच्छे थे तुम बहुत अच्छे तुम बहुत अच्छे अच्छे आज शानदार धूप के लिए और पेपा और चॉर्ज अपनी साई के लिए चला रहे हैं कितना बढ़िया पंकिन है डाडी पेग डाडी पेग को अपने पंकिन पर नाज है मुझे बस पंकिन ही उखाने आते हैं शायद इसलिए मुझे पंकिन पाई से प्यार है चल दी आओ जोर्ज जैनी, सूजी, रिबेका पेपा और उसके दोस्त डैनी डॉग, सूजी शीफ और रिबेका रैबिट अपनी अपनी साईकले जला रहे हैं चलो डैडी पिक के पंकिन की तरफ रेस लगाएं अगर हम डैडी के पंकिन की तरफ रेस लगाएं तो हमें ध्यान रखना होगा कि उससे टक्रान आ जाए अगर पंकिन टूट गया तो डैडी बहुत नाराज हो जाएंगे चिंता मत करो पेपा रेस करो पेपा और उसके दोस्त डैडी पिक के पंकिन की तरफ रेस लगा रहे हैं एए मेरे पंपकिन का ध्यान रखना प्रेज़ ध्यान से डाडी का पंपकिन प्रेज़ को कितने धीरे चला रहा है कि अभी तक बच्चों की साइकल चलाता है तुम्हारी भी तो बच्चों की साइकल है पेपा इसमें भी बैलेंसर लगे हैं मैं बिना बैलेंसर के चला सकती हूँ मैं भी मैं भी चलो फिर से पहाडी पर चड़े तुम आओगी पेपा नहीं मैं यही पर रहूंगी बाई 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 पेपा चाहती है कि उसकी साइकल में बैलेंसर ना लगे हो डाडी मुझे अपने साइकल में बैलेंसर नहीं चाहिए तुम बिना बैलेंसर के चला पाऊगी हाँ ठीक है पेपा इसे निकाल देते हैं डाडी पिग पेपा की साइकल में से बैलेंसर निकाल रहे हैं इसमें हसने जैसा क्या है बिन बैलेंसर के साइकल चलाना आसान नहीं होता मैं तुम्हारी मदद करूं पैपा हाँ डैरी प्लीज ठीक है रेड़ी स्टड़ी गो छोड़ना मत डैरी दब्राव मत मैं पकड़े हूं काफी अच्छा चला रही हो पैपा छोड़ना मत डैरी बस पैडल चलाती रहो पैपा बिन बैलेंसर के साइकल अपने आप चला रही है तैडी आपने मुझे छोड़ दिया तुम तो कितनी देर से अपने आप चला रही हो सच में तुम सच मुझ बहुत अच्छा चलाती हो सच में ओ मैं चला सकती हूं देखो मुझे देखो मुझे मै साइकल ठीक से चला सकती हूँ जानी सुजी रिबेक्का देखो मैं बिना बैलंसर के साइकल चला सकती हूँ देखो मुझे रेइग यह जो डारी के पंकिन की तरफ रेस लगाएंगे पेपा मेरे पम्किन का ध्यान रखना अजीच जाओंगी पेपा नहीं देख रही कि वो कहां जा रही है वाँ जया पेपा ने तो डैडी पेख के पम्किन के चटनी बना दी सोरी मैंने आपका पम्किन तोट दिया डैडी पम्किन के चिंता मत करो जरूरी यह है कि तुम ठीक ठाक हो आगे से ध्यान रखना कि किस तरफ जा रही हो प्रामस डैडी जरूर रखोंगे गूड हाँ तो जब पम्किन टोटी गया है तो क्यों ना इसकी पम्किन पाई बना ली जाए मजह पसंद है पम्किन पाई और क्यूंकि डैडी पेख का पम्किन इतना बड़ा है इसलिए सब के लिए काफी पम्किन पाई होगी पेपा और जोज के यहाँ फैंसी ड्रेस पार्टी है उन्होंने अपने सभी दोस्तों को बुलाया है पेपा ने परियों की राजकुमारी की ड्रेस पहनी है और जोज ने डाइनसौर की ड्रेस पहनी है डाइनसौर यह है पेपा के दोस्त, कैंडी काट, सुजी शीव, जानी डॉग, रबेका रबिट और पेड्रो पोनिग सुजी ने नर्स की ड्रेस पहनी है हेलो सुजी हेलो मिस्टर पेग मुझे खुशी है कि नर्स आ गई क्या तुम अभी अस्पताल से आई हो मैं असली नर्स नहीं हूँ, मैं तो फ्रेंशी टेस आली नर्स हूँ हाहा, बहुत अच्छे अरे वा, ये कौन आय है मैं हूँ पाइरेट, मुझे सब डरो मैं जादूगर्नी हूँ, मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ नए, मैं एक जोकर हूँ हाहा, बहुत अच्छे तुम क्या बनी हूरेबेका रबिट? मैं काजर हूँ बढ़ी हा, अंदर आ जाओ एक फेरी प्रिंसिस और डाइनोसर तुम सब से मिलने के लिए रुके हैं कैसे हो दोस्तों? हेलो, पेपा हेलो, सुजी मैं हूँ राजकुमारी पेपा तुम्हें मुझ से जुग कर बात करनी चाहिए हेलो, राजकुमारी मैं हूँ नर्श सुजी मुझ खोल कर कहिए आँ नए मैं हूँ जोकर कुछ मजेतार करो रिबेका, तुम गाजर की ड्रेस में क्यो हो? मुझे गाजर पसंद है डाइनोसर पापरी, तरावना, डाइनोसर पेपा आईने मैं खुद को खुशी से देख रही है पीवार पर टंगे हुए आईने बताओ सबसे सुन्दर कौन है तुम हो पेपा हेलो, पेपा हेलो, मैं परियो की राजकुमारी हूँ और मैं जादूगर्नी मेरे पास एक जादूई छड़ी है मेरे पास भी जादूई छड़ी है मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ और मैं भी तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ तुम्हें तुम्हें जोज तो खुद को देखकर ही डर गया ओफो जोज दिखो आइने में तुम ही हो बच्चों अब ये तैय करना है कि सबसे अच्छा फैंसी ड्रिस किसने पहना है अब जज कौन बनेगा मैं मैं ये पेपा की पाटी है तो जज भी उसे बनना चाहिए मैं जज हूँ, मैं जज हूँ डैडी, जज क्या होता है? जज तैय करेगा सबसे अच्छा ड्रेस किसका है अरे वाह पेपा ये तैय करेगी कि किसकी ड्रेस सबसे अच्छी है सूजी, क्या मैं तुमारा ड्रेस देख सकती हूँ? मैं नर्स सूजी हूँ, मैं लोगों को ठीक करती हूँ शाबाश नर्स सूजी अब डैनी मैं हूँ पाइरेट मुझसे सब डरो अब कैंडी मैं जादूगर्नी हूँ मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ मैं पर्यों की राजकुमारी हूँ और मैं तुम्हें मेंडग बना सकती हूँ बच्चो बच्चो सॉरी मामी अब कौन? मैं जोकर हूँ कितना मसेदार है और रिबेका मैं गाजर हूँ अरे वाह और मेरा चोटा भाई जोज टरावना डाइनसौर बनाए सब के ड्रेस बहुत अच्छे है अब तुम बताओ विजेता कौन है अरे हाँ और विजेता है पै पैपा पैपा तुम खुद को नहीं चुन सकती तुम जज हो नहीं कर सकती तुहें कोई और विजेता चुनना होगा ठीक है गाजर जीती वाह ऐन्क कूँ पैपा को फैंसी ڈ्रस पारण पार्टी बहुत पसंद है सभी को फैंसी ड्रेस पार्टी बहुत पसंद है